तो सर्दियों का मौसम है और सभी के घरों में हरे हरे ताज़े ताज़े मटर भर भर के आ रहे हैं। तो क्यों ना इस मज़ेदार से मटर के साथ एक मज़ेदार सी Recipe शेयर की जाए। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हरे मटर की बहुत ही उम्दा, बहुत ही लाजवाब Recipe. मटर से आपने पूरी पराठे और कचौड़ी तो बहुत खाई होगी, लेकिन ये Recipe पहले नहीं खाई होगी। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पे आधा कप हम पोहा ले लेंगे। पोहे को हमें अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है। तो पोहे को अच्छे से धोना ज़रूरी होता है क्योंकि इसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ रहती हैं। इसे अच्छे से धोने के बाद हम इसमें लगभग एक चम्मच के करीब पानी डाल देंगे और इस पानी को हमें इसे अच्छे से मिला लेना है ताकि पोहा जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो दो मिनट में ही, दो मिनट भी नहीं लगेंगे, बहुत ही जल्दी पोहा जो है वो सॉफ्ट हो जाता है। अब हमें क्या करना है, पोहे को हाथों से या चम्मच से इस तरीके से मसल लेना है। फ़िलहाल मैं हाथों से ही इसे मसल रही हूँ। अब इसके बाद आप देख सकते हैं पोहे का बढ़िया सा पेस्ट तैयार हो गया है। इसे रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे मैंने आलू ले लिए हैं, चार छोटे साइज़ के आलू हैं। इसे अच्छे से उबाल लिया है मैंने। उबालने के बाद इसे हम इस तरीके से फोक की मदद से या फिर मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे। ध्यान रहे इसमें हमें कोई भी गुठली नहीं रहने देना है, अच्छे से मैश कर लीजिए। अब जो पोहे का बैटर हमने तैयार किया था उसमें हमें ये आलू के मिक्सचर को ऐड कर देना है। तो याद रहे आलू हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। आप बड़े साइज़ की ले रहे हैं तो एक आलू लीजिएगा और अगर छोटे साइज़ की ले रहे हैं तो आप इस तरीके से चार ले सकते हैं। बहुत छोटे-छोटे साइज़ के थे। तो आलू और पोहे को हमें अच्छे से मिला लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा प्याज। अगर आपके पास हरा प्याज नहीं है, वैसे तो सर्दियों में आता ही है, अगर नहीं है तो आप इसकी जगह पे नॉर्मल प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधा चम्मच नमक ऐड किया है। नमक हम बाद में भी ऐड करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे अभी थोड़ा नमक ऐड किया है। इसे मिला करके अब रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे ले लिया है मैंने एक कप बहुत ही ताज़ा, बहुत ही हरा भरा मटर। बहुत ही मज़ेदार सी Recipe बनने वाली है इस हरे मटर से। तो इसे हम अच्छे से वॉश करने के बाद इसे एक मिक्सर जार में इस तरीके से ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ हरी मिर्चियाँ, जैसे कि तीन चार मैंने ऐड कर दी हैं। तीखा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक मुट्ठी भर करके हरा धनिया ऐड किया है, साथ ही तीन छोटे से यहाँ पे लहसुन की कलियाँ और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा। अब ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और इसके बाद इसे हम पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब पानी का इस्तेमाल किया है और बढ़िया सा इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। इसके बाद इसे ट्रांसफ़र कर देंगे एक बॉल में। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़े से मसाले। तो आधा चम्मच ज़ीरा ऐड किया है, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा ही चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच जितना चाट मसाला या फिर अमचूर पाउडर। इसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड किया है और इसके बाद अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे नमक। तो यहाँ पे आप नमक परफेक्ट ऐड करिएगा, पहले हमने ऐड कर चुके हैं इसमें। अब इसके बाद इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही नमक ऐड करेंगे और इसके बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा बढ़िया सा मटर का पेस्ट तैयार हो गया है। अब जो हमने पोहा आलू वाला मिक्सचर तैयार किया था उसमें हमें इसे ऐड कर देना है।
तो बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन करके तैयार होने वाला है। इसे अब हम अच्छे से मिला करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए, तो शाम की छोटी-मोटी भूख हो या फिर हो बच्चों का टिफ़िन, तो आप इस तरीके से बना करके इस Recipe को रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे तो आप इसे फटाफट से बनाइए और एंजॉय करिए। तो यहाँ पे बातों बातों में मैंने इसे मिला लिया है। अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पे आप कॉर्नफ्लावर की जगह पे चावल के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चावल के आटे की जगह पे आप सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तीन छोटा चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है और एक छोटा चम्मच इसमें हम तेल ऐड करेंगे। तेल से हमारा जो नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। तो तेल बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है, सिर्फ एक छोटा चम्मच। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने इस तरीके की पाइपिंग बैग ले ली है, सभी के पास अवेलेबल अगर नहीं होती है तो आप यहाँ पे चाहे तो दूध की थैली ले सकते हैं या फिर रेगुलर जो पन्नी आता है ना उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इसे दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं। वो कैसे बना सकते हैं मैं आपको आगे वीडियो में बता दूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से नीड कर लिया है और इसके बाद यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रखा था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो तेल को हम मीडियम कर देंगे और यहाँ पे इस तरीके से एक हाथ से प्रेस करते जाएंगे और कैंची की मदद से इसे हमें बहुत ही आराम से काट लेना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा इसका सिलेंड्रिकल शेप बन रहा है। तो बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बन करके तैयार होता है। अगर आप चाहें तो, अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसकी छोटी-छोटी पकौड़ी भी बना करके खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत थोड़े से तेल का इस्तेमाल किया, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ। बस हल्का सा पैन को थोड़ा सा हिला देंगे ताकि ऊपर नीचे अच्छे से हो जाए। अब चम्मच की मदद से इसे उलटते पलटते हुए बढ़िया से गोल्डन कर लेना है। यहाँ पे फ्लेम को मैंने मीडियम रखा हुआ है, थोड़े देर मीडियम फ्लेम पे रखिए। उसके बाद जैसे ही हल्का सा कलर आने लगे आप हाई फ्लेम पे इसे थोड़ा सा कलर आने तक भून लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारा एक बढ़िया सा बैच बन करके तैयार हो गया है। दूसरा भी हम इसी तरीके से बना करके रेडी कर लेंगे। बहुत ही मज़ा आता है फ्रेंड्स बनाने में, यकीन मानिए एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा। देखिए आप बनाते ही रह जाएंगे। मेरे बच्चे तो बनते के साथ ही इसे ख़त्म कर देते हैं। मैं इसे हमेशा बनाती हूँ, उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। भाई बच्चों को जो पसंद आता है उसे हमें खिलाना ही पड़ता है। तो क्यों ना मैंने सोचा कि ये Recipe आपके साथ भी शेयर की जाए। तो ये बनकर के तैयार है बहुत ही मज़ेदार सा हरे मटर का हमारा चटपटा सा टेस्टी सा नाश्ता। इसके ऊपर हम थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला, ज़ीरा पाउडर और ये हमारा चटपटा सा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। अब आप इसे चाय के साथ एंजॉय करिए या फिर छोटी मोटी भूख में बनाइए। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो दिख रहा है ना बहुत ही टेम्पटिंग, खाने में बहुत ही मज़ेदार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बच्चों को खिलाइएगा। बच्चे देखिए आपसे यही बार-बार बनवाएंगे। तो Recipe अच्छी लगी होगी तो चैनल को लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ कल एक और मज़ेदार Recipe के साथ। Till then take care and bye.